Welcome student, आप सभी का स्वागत है the online guru में। मैं हूं SUNIL SHARMA और आज हम आप लोगों के लिए एक नया सेशन में स्टार्ट करने जा रहा हूं, ठीक है। इस नए सेशन में क्या होगा आपको सबसे पहले बता दूं, जैसा कि आप लोगों को पता है RIMC Dehradun ने अपने एग्जामिनेशन की डेट डिक्लेयर कर दी है और इसी डेट के अकॉर्डिंग आपका जो एग्जामिनेशन है जून 2020 वाला अटेम्प्ट अब जून की जगह कब होने वाला है, थर्टीन्थ ऑफ सितंबर को होने वाला है। तो इसमें मैंने सोचा कि आप लोगों के लिए कुछ हेल्प की जाए और ऐसे में Current Affairs का जो सेगमेंट होता है आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है। तो यहाँ पे हम लोग कुछ सेशंस लेने वाले हैं। ये जो पर्टिकुलर सेशन होंगे आप मान सकते हैं 5 टू 10 की फ्रीक्वेंसी में होंगे और इस फ्रीक्वेंसी में मैं आपको बहुत सारा इंपॉर्टेंट Current Affairs स्टार्ट करने वाला हूँ, ठीक है। ये चीज़ें अपन कवर करेंगे जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होगा। तो देखते हैं इस सेशन में हम क्या-क्या करने वाले हैं। सबसे पहले तो आप लोगों को उस नोटिफिकेशन के बारे में बता दूं जहां पे आपका डेट डिक्लेयर किया गया है। तो मेरे पास जो नोटिफिकेशन है इस नोटिफिकेशन में बताया गया है कि आपका जो एक पार्ट होगा इंग्लिश से रिलेटेड, ठीक है। तो इंग्लिश का जो एग्ज़ाम होगा आपका वो हो जाएगा सैटरडे के दिन और सैटरडे जो है ट्वेल्थ ऑफ सितंबर के दिन 2020 में। इसके लिए जो आपका टाइम डिसाइड किया गया है वो 10 ए एम से लेकर बताया गया है 12 तक, यानी कि 2 घंटे का आपका पेपर होगा। सेकंड जो आपका पार्ट होता है यहाँ पे, इस सेकंड पार्ट को मैं मैथमेटिक्स के नाम से बता दूं आपको, तो यहाँ पे ये पार्ट भी आपका सैटरडे के दिन होने वाला है और ये जब सैटरडे को होगा तो ट्वेल्थ ऑफ सितंबर के दिन होने वाला है 2020 में, ठीक है। इसका जो टाइमिंग दिया गया है ये 2 पी एम से, ठीक है, 2 पी एम से लेकर 15:30 लिखा गया है और 15:30 का मतलब होता है 3:30, ठीक है। तो ये आपका एग्जामिनेशन होने वाला है, मतलब कि वन एंड हाफ आवर का। जबकि आपका जो थर्ड पार्ट है जहाँ पे हम लोग बात करेंगे जीके से रिलेटेड, तो जीके का जो एग्जाम होने वाला है ये होगा आपका संडे को, ठीक है। और संडे जो डेट है थर्टीन्थ ऑफ सितंबर 2020, इसका जो आपका टाइम दिया गया है 10 बजे से लेकर 11 बजे तक का, ठीक है। दैट मीन्स आपको 1 आवर के अंदर इसको फिनिश करना है, ठीक है। तो ये तो था हमारे पास डेट और उससे रिलेटेड टाइमिंग्स जिसमें आपके एग्जामिनेशन होने वाले हैं। अब बेसिकली आपको पता ही है कि आपके एग्जाम्स में जो इम्पोर्टेंट रोल होता है वो इम्पोर्टेंट रोल होता है जनरल नॉलेज का भी, क्योंकि इंग्लिश आपने ऑलरेडी अपने क्लास सेशन में पढ़े हुए हैं, ठीक है। आपने मैथमेटिक्स भी स्कूल में पढ़ा है, लेकिन जीके का जो स्टैंडर्ड यहाँ पे होता है वो दो चीज़ों से मिलकर देखने को मिलता है, ठीक है। अब ये दो चीज़ें कौन-कौन सी हैं, तो जनरल नॉलेज में आप लोगों ने देखा एक तो होता है स्टैटिक जीके, ठीक है, और सेकंड जो होता है Current Affairs, ठीक है, जिसे हम लोग यहाँ पे Current Affairs के नाम से जानते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे इन दोनों के बारे में अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो दोनों का एक इक्वल पुट एग्जामिनेशन में देखने को मिलता है, ठीक है। दैट मीन्स आप ये कह सकते हैं कि दोनों इक्वल अमाउंट में आपके एग्जाम्स में आते हैं, ठीक है। तो ऐसे में आप लोगों को ये भी पता है ईच एंड एवरी सेक्शन में आपको 50% मार्क्स स्कोर करना है, ठीक है, ईच एंड एवरी सेक्शन में। तो यहाँ पे ये 50% Current Affairs से ही हो जाएगा, ठीक है। और बचा हुआ जो कुछ पार्ट है आप लोगों ने स्टैटिक जीके में अपने स्कूल्स में भी पढ़ा है, और भी बहुत सारे बुक्स जो मैंने आपको रेफर करके इनके लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिए थे वो भी आप लोगों ने आई होप पढ़ा होगा, तो वो आप लोगों के लिए हेल्पफुल होने वाला है, ठीक है। उसके थ्रू आप लोगों का काम चल जाएगा। तो अब बची बात आती है कि Current Affairs को कैसे प्रिपेयर करें। बहुत सारे स्टूडेंट का मेरे पास मैसेजेस थे, तो यहाँ पे मैंने ये डिसाइड किया है कि देखो एग्जामिनेशन के टाइम पीरियड में नियरली ये होता है कि एट टू टेन मंथ के Current Affairs आते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे जो आपका एग्जामिनेशन है, ठीक है, सितंबर में होने वाला है, ठीक है। एग्जाम कब हो रहा है? सितंबर में हो रहा है, तो आप ये मान सकते हैं कि अगस्त तक के Current Affairs तो आपके एग्जाम में आएंगे ही आएंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे कवर करना स्टार्ट करता हूँ अक्टूबर 2019 से, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे इन सेशंस में कवर करेंगे अक्टूबर 2019 से लेकर अगस्त 2020 तक के इम्पॉर्टेंट Current Affairs, ठीक है। इसमें सारी चीज़ों को मैं इंक्लूड करूंगा जो कि आपके प्रीवियस ईयर पेपर के अकॉर्डिंग इम्पॉर्टेंट देखने को मिलते हैं, वो सारी चीज़ें यहाँ पे कवर की जाएंगी और एक एक चीज़ को हम यहाँ पे नोट डाउन करेंगे जिनसे यहाँ पे आपके लिए क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं। तो एक रिक्वेस्ट रहेगी कि आप लोग पेन और कॉपी लेकर बैठें ताकि जितनी भी चीज़ें मैं आप लोगों को यहाँ पे बता रहा हूँ आप आसानी से उसको नोट डाउन करें और उसको रिवाइज और रिकॉल कर सकें, ठीक है। और अदर टाइम पीरियड में जब आपको रिवीजन करना हो तो आप वीडियो को दोबारा दोबारा प्ले कर सकते हो जिससे आपके मेमोराइज हो जाएगा, तो वो सारी चीज़ें आप इजीली कर पाओगे, ठीक है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने सेशन में। यहाँ पे जो सबसे इम्पॉर्टेंट न्यूज़ मेरे पास आप लोगों के लिए थी वो था लेफ्टिनेंट गवर्नर या फिर ल्यूटिनेंट गवर्नर का पोस्ट, जो कि जम्मू एंड कश्मीर और साथ ही साथ लद्दाख के अंदर स्टैब्लिश किया गया है, ठीक है। अब ये जो स्टैब्लिशमेंट होता है ये कब से होता है, तो देखो आप लोग थोड़े से मैच्योर इनफ हो चुके हो इन चीज़ों को समझने के लिए, तो आपको ये पता होगा कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर एक आर्टिकल था जिसे हम बोलते हैं आर्टिकल 370 और सेकंड आर्टिकल यहाँ पे था 35A। अब ये दोनों आर्टिकल क्या थे उसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा याद दिला दूं। देखो जब आपको पता है कि इंडिया इंडिपेंडेंस हुआ था तो उस टाइम पीरियड पे जो यहाँ पे प्रिंसली स्टेट्स थी, ठीक है, उन लोगों को कुछ परमिशंस या ऑथराइजेशन दिए गए थे।
ये ऑथराइजेशन क्या थे उसके बारे में थोड़ा सा सुनो आप लोग कि भैया हम लोग क्या करेंगे, जब ब्रिटेन वाले इंडिया को फ्री कर रहे थे तो उन्होंने ये कहा था कि पहला तो आपके पास चॉइस है कि आप लोग इंडिया में रह जाओ, ठीक है, या फिर चॉइस है कि आप पाकिस्तान में चले जाओ, या फिर आप इंडिपेंडेंट रूप से एक स्टेट बना सकते हो, ठीक है, अपना एक कंट्री बना सकते हो। तो जब इंडिया में इतने सारे प्रिंसली स्टेट्स थे तो वो लोग चाहेंगे कि भैया हम अलग हो जाएं, ठीक है। तो ऐसे में उन सबको एक करने का काम किया था और सरदार वल्लभ भाई पटेल ने, उनके बारे में भी हम आगे पढ़ेंगे। तो ऐसे में जब इंडिया को कंस्टिट्यूट किया गया, उस अभी प्रेजेंट सिनेरियो के फॉर्म में लाया जाता है, तो उस टाइम पे जब जम्मू एंड कश्मीर उस टाइम पे क्या करना चाह रहा था, प्रिंसली स्टेट रहना चाह रहा था, that means अलग रहना चाह रहा था। तो उनको इंडिया में इंक्लूड करने के लिए हम लोगों ने बहुत सारे रिक्वेस्ट किए थे, लेकिन उन्होंने साइन नहीं किया था। फिर क्या होता है कि अचानक से जब पाकिस्तान की तरफ से कुछ ट्राइब्स ने उन पे अटैक कर दिया, तब उन्होंने इंडिया को मर्ज करने का, मतलब खुद इंडिया में मर्ज होने का जो रिक्वेस्ट था उसे साइन किया था। तो जैसे ही वो रिक्वेस्ट साइन करते हैं तो उन्होंने कुछ पर्टिकुलर प्रोविजंस अपने लिए अलग से माने थे। That means कि डिफेंस से रिलेटेड जो भी मैटर होगा, कम्युनिकेशन होगा, या जो फॉरेन पॉलिसीज होगी वो तो इंडिया गवर्नमेंट देखेगी, लेकिन बाकी जो इंटरनल मैटर होंगे वो हम अपने आप देखेंगे, हमारा खुद का एक इंडिपेंडेंट फ्लैग होगा। ये सारी चीज़ें इनके प्रोविजंस में थी जो हम आर्टिकल 370 और 35 ए में देखते हैं। तो गवर्नमेंट ने क्या किया, अपने अमेंडमेंट के थ्रू फिफ्थ अगस्त 2019 को ये सारी चीज़ें ख़त्म कर दी। जैसे ही गवर्नमेंट ये सारी चीज़ें ख़त्म करती है तो आप लोगों को पता है जम्मू एंड कश्मीर पहले क्या था, स्टेट था। जैसे ही ये सारी चीज़ें ख़त्म होती है, इंडियन गवर्नमेंट ने एक और नोटिफिकेशन इशू किया और इस नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग जम्मू एंड कश्मीर जो स्टेट था उसे दो पार्ट में बाइफर्केट किया गया। पहला तो जम्मू एंड कश्मीर ही रहा, ठीक है, और सेकंड जो हो जाता है वो लद्दाख हो जाता है। इन दोनों को क्या बना दिया गया, इंडिपेंडेंट यूटी यानी कि यूनियन टेरिटरी बना दिया गया, ठीक है। तो ये काम इंडियन गवर्नमेंट ने किया। और जैसा कि आप लोगों को पता है जितने भी यूटी होते हैं उनमें एक पोस्ट होता है ल्यूटिनेंट गवर्नर, ठीक है, जिसको हम लोग एलजी के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो ये जो ल्यूटिनेंट गवर्नर हैं, चूंकि first time Jammu and Kashmir और लद्दाख जो है इंडिपेंडेंट यूनियन टेरिटरी बन रहा है, तो यूनियन टेरिटरी में क्या होगा, यूटी का एलटी या एलजी का जो पोस्ट है वो स्टैब्लिश किया जाएगा। तो ऐसे में दो पर्सन्स को अपॉइंट किए गए। पहले पर्सन आ जाते हैं आपके सामने गिरीश चंद्र मुर्मू, ठीक है। गिरीश चंद्र मुर्मू जो हैं इनका नाम आप लोग याद रखेंगे, आपसे एग्जाम में ये बिल्कुल डेफिनेट वे में मैं कह सकता हूं कि पूछा जाएगा, ठीक है। गिरीश चंद्र मुर्मू इंपॉर्टेंट है, क्यों इंपॉर्टेंट है?
क्योंकि ये पहले एलजी बन जाते हैं कहाँ के, जम्मू एंड कश्मीर के, इसलिए इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। सेकेंड थिंग, इनको जो ओथ है, अपने पद का जो शपथ होता है वो किसने दिलाया, तो वहाँ की जो जस्टिस थी वो कौन, गीता मित्तल ने ये ओथ दिलवाया। इतना इम्पॉर्टेंट नहीं है, इम्पॉर्टेंट केवल ये है। सेकेंड थिंग, यहाँ पे जो गवर्नर हैं, ठीक है, वहाँ पे गवर्नर का पोस्ट होता है, आपको पता है जितने भी स्टेट्स होते हैं वहाँ पे गवर्नर का पोस्ट होता है, तो गवर्नर का पोस्ट खत्म हो जाएगा क्योंकि अब यूटी बना दिया गया है। तो यहाँ पे जो लास्ट गवर्नर हैं जम्मू एंड कश्मीर के वो कौन, सत्यपाल मलिक हैं, क्योंकि जैसे ही यूटी में कन्वर्ट हो जाता है कोई स्टेट तो वहाँ पे गवर्नर का जो पद होता है वो खत्म हो जाता है, पोजीशन खत्म हो जाती है। तो इनको अब क्या कर दिया गया, गोवा का गवर्नर बना दिया गया है, ठीक है। इनको गोवा मूव कर दिया गया है, बाकी के टेन्योर के लिए इनको वहां से मूव कर दिया गया और कहाँ भेज दिया गया, गोवा में भेज दिया गया, ठीक है। ये आप लोगों को यहाँ पे याद रखना है। सेकंड थिंग, मैंने आपको जब बताया कि हम लोगों ने दो चीजें फॉर्म की जम्मू एंड कश्मीर से, एक तो Jammu and Kashmir union territory और सेकंड लद्दाख यूनियन टेरिटरी। तो आपके दिमाग में ये आएगा कि लद्दाख यूनियन टेरिटरी का क्या हुआ, तो देखिए लद्दाख यूनियन टेरिटरी में राधा कृष्ण माथुर इनको यहाँ का एलजी बनाया गया, ठीक है। तो अब बेसिक बेसिक मैं आपको हाईलाइट कर दूं कि इस टॉपिक से आपके क्वेश्चन क्या आएंगे। तो देखो पहला क्वेश्चन आपका आएगा कि आर्टिकल 370 और 35 ए कहाँ से रिलेटेड है, तो आप लोग बता देंगे जम्मू एंड कश्मीर से रिलेटेड है। और फिर इसी के थ्रू क्या किया गया, जम्मू एंड कश्मीर को रीऑर्गेनाइज किया गया और रीऑर्गेनाइज करके Jammu and Kashmir union territory और लद्दाख यूनियन टेरिटरी बनाया गया था। सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग आप लोग यहाँ पे याद रखेंगे कि जब जम्मू एंड कश्मीर स्टेट था तो यहाँ पे क्या होते हैं, गवर्नर। तो लास्ट गवर्नर कौन थे, तो आपका आंसर क्या होगा, सत्यपाल मलिक। उसके बाद जैसे ही ये यूनियन टेरिटरी बन जाता है तो आपके पास ये भी क्वेश्चन आएगा कि इस यूनियन टेरिटरी के हेड कौन, तो पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन, तो यहाँ पे जम्मू एंड कश्मीर में तो गिरीश चंद्र मुर्मू और लद्दाख के अंदर ये हो जाएंगे राधा कृष्ण माथुर, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट चार क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं, ठीक है। तो इसको आप लोग डेफिनेट वे में याद रखेंगे और अगर समझने में कोई भी डाउट्स है तो आप नीचे कमेंट करते रहिए, मैं आपको बाद में उसका आंसर भी दे दूंगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पे शॉर्ट क्वेश्चन है, ज़्यादा आपको नहीं समझना, आपको पता ही है बहुत सारे अवार्ड्स एंड ऑनर्स दिए जाते हैं, तो उसी में एक ट्वेंटी एट्थ व्यास सम्मान जो है वो दिया गया है, ठीक है। ये क्या होता है, 2018 का हमने दिया, 2019 में, अब 19 का कब देंगे, 20 में, तो अभी ये दिया नहीं गया है नया 20 में, इसलिए आपको उस पर दिमाग नहीं लगाना। तो रिसेंट आपके एग्जाम पर्पज से क्या हो जाता है, ट्वेंटी एट्थ व्यास सम्मान हो जाता है। किसे दिया? लीलाधर जगूरी को दिया है, ठीक है। ये क्या है, एक पोएट है, इनकी पोएट्री का एक कलेक्शन है जिसका नाम है जितने लोग उतने प्रेम, ठीक है। उनके लिए इनको ये अवार्ड दिया गया है। तो ये अवार्ड देता कौन है, तो आप लोग बोलेंगे कि के के बिरला फाउंडेशन जो है वो इस अवार्ड को देने का काम करता है। अब बेसिकली इसमें से आप लोग क्या याद रखेंगे, तो आप लोगों को ये याद रखना है कि ट्वेंटी एट्थ व्यास सम्मान जो है किसको दिया गया, तो आप लोग बोलेंगे लीलाधर जगूरी को, ठीक है। अब लीलाधर जगूरी को क्यों दिया गया, तो आप लोग यहाँ पे ये बताएंगे कि इन्होंने एक पोएट्री कलेक्शन दी थी जिसका नाम क्या था, जितने लोग उतने प्रेम। तो उसके लिए इनको क्या किया गया है, ये व्यास सम्मान दिया गया। ये व्यास सम्मान देता कौन है, तो आप लोग यहाँ पे बोलेंगे कि के के बिरला फाउंडेशन इसको देने का काम करता है, ठीक है। I hope ये सारी चीजें क्लियर होगी आपके लिए। अगला जो हमारा टॉपिक है यहाँ पे देखो, एक्चुअल में क्या होता है कि आप लोगों को पता है साइबर अटैक्स के बारे में, ठीक है। आप लोग जानते हैं कि आपके मोबाइल पे अगर किसी भी टाइप से इन्वेड कर दिया जाए तो उसे हैक किया जा सकता है, आपकी डिटेल्स निकाली जा सकती है और बहुत सारी चीज़ें मैल फंक्शंस की जा सकती है। तो इंडिया ने क्या कर रखा है, इस टाइप के साइबर अटैकिंग से बचने के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया है, ठीक है। वो क्या है, तो वो है सर्ट इन, ठीक है, जिसको आप लोग क्या बोलेंगे, Indian computer emergency response team, ठीक है, फुल फॉर्म के रूप में, जबकि शॉर्ट फॉर्म में क्या है, C E R T CERT I N for India, ठीक है, कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पॉन्स टीम है ये। ये अभी कुछ ही दिनों पहले इन्होंने ये पाया कि इंडिया के अंदर जो एक न्यूक्लियर पावर प्लांट है, अब न्यूक्लियर पावर प्लांट क्या होते हैं तो आप लोगों को थोड़ा सा आइडिया होगा कि जहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी बनाते हैं न्यूक्लियर एनर्जी से। न्यूक्लियर एनर्जी में अगर मैं बात करूं तो आपको थोड़ा सा आइडिया होगा कि हमारे पास अवेलेबल है यूरेनियम, ठीक है, यूरेनियम, थोरियम, ये सारे क्या है, रेडियो एक्टिव एलिमेंट है। आप लोगों ने अपनी एट्थ क्लास के बुक में पढ़ा भी होगा। तो वहाँ पे इन सब का यूज़ करते हैं और इससे हम लोग क्या करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी फॉर्म करने का काम करते हैं। तो जब भी हम लोग इलेक्ट्रिसिटी फॉर्म करने का काम करते हैं तो वो जिस जगह किया जाता है उसको हम बोलते हैं न्यूक्लियर पावर प्लांट। तो यहाँ पे इंडिया में एक न्यूक्लियर पावर प्लांट है जिसका नाम क्या है, कुडनकुलम, ठीक है, नाम आप याद रखेंगे कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट। कहाँ पे है ये, तमिलनाडु है। आपसे स्टेट पूछा जा सकता है, ये भी याद रख लीजिएगा। तो तमिलनाडु में जो कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट है, इस न्यूक्लियर पावर प्लांट पे इन्होंने देखा कि सडन कोई वायरस अटैक देखने को मिल रहा है जिसको इन लोगों ने कवर अप कर लिया, ठीक है, यानी कि बचा लिया। तो कुडनकुलम जो है वो आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है क्योंकि यहाँ पे जब न्यूक्लियर मटेरियल आपके पास अवेलेबल है, इन न्यूक्लियर मटेरियल का यूज़ करके आप एटम बम भी बना सकते हो। यहाँ पे अगर इनके कंप्यूटर को हैक कर लिया जाए तो ये सारी चीज़ें ब्लास्ट हो सकती हैं, जिससे यहाँ पे बहुत बड़ा इंसिडेंट हो सकता था, तो उसको कंट्रोल कर लिया गया है। लेकिन ये बहुत ज़्यादा डेंजरस होता है, इसलिए आपके लिए इम्पॉर्टेंट भी हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे कुडनकुलम के बारे में बात करें तो ये एक लीडिंग ऑपरेशन न्यूक्लियर प्लांट है इंडिया में, यानी कि बहुत अच्छी कैपेसिटी का न्यूक्लियर प्लांट है। इंडिया में टोटल 22 न्यूक्लियर रिएक्टर्स अवेलेबल हैं, ठीक है, जहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी बनाते हैं, और इनमें से टोटल प्लांट कितने हैं, सेवन प्लांट हैं। तो इन सेवन प्लांट में 22 ऐसे न्यूक्लियर जो रिएक्टर्स हैं वो रखे हुए हैं, और यही रिएक्टर क्या करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने का काम करते हैं, ठीक है। आप लोगों से अगर पूछा जाए कि पहला न्यूक्लियर पावर प्लांट कहाँ पे स्टैब्लिश हुआ था इंडिया के अंदर, तो वो आप लोग एक बार कमेंट करके मुझे बता दीजिएगा, ठीक है, कमेंट सेक्शन में डालिएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। जैसा कि मैं पहले भी आपको बता चुका हूं कि जब इंडिया को यूनाइट करने का काम किया गया था आफ्टर इंडिपेंडेंस, तो जो मेन रोल था, ये मेन रोल किसका था, सरदार वल्लभ भाई पटेल का था, ठीक है। इसी कारण से हम लोग इनको आयरन मैन ऑफ इंडिया के नाम से भी जानते हैं। क्यों आयरन मैन ऑफ इंडिया के नाम से जानते हैं? टोटल हमारे पास 565 स्टेट्स अवेलेबल थे, ठीक है, और ये 565 क्या है, प्रिंसली स्टेट्स हैं, जो राजा महाराजा वगैरह होते थे, ये सारे थे। तो जब इंडिपेंडेंस हमें मिलता है तो उस टाइम पीरियड में इनको आपको बताना है कि भैया आपको इंडिया में रहना है, ठीक है, तो आप लोगों को अपना राज छोड़ के इंडिया के लिए साइन अप करना है, और आप सब जो है इंडियन गवर्नमेंट की बात मानोगे तो इतनी इजीली कोई भी राजा छोड़ के अपना स्टेट किसी दूसरे को नहीं देता। लेकिन इन्होंने अपने एफर्ट से इन सबको एक किया और इंडिया का जो प्रेजेंट फॉर्म आप लोगों को देखने को मिल रहा है ये मिलता है, ठीक है। तो ये काम किसने किया था, सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया था, इसलिए हम लोग इनको क्या कहते हैं, आयरन मैन ऑफ इंडिया के नाम से भी जानते हैं। रिसेंटली आपको पता है इनका एक स्टैचू बनाया गया था जिसको हम लोग स्टैचू ऑफ यूनिटी के नाम से भी जानते हैं। ये स्टैचू ऑफ यूनिटी कहाँ पे है, केवड़िया में है। केवड़िया कहाँ, गुजरात के अंदर, ठीक है। तो रिसेंटली इनका जो ईयर है वो कॉमरेशन ईयर मनाया गया था थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर 2019 के दिन, ठीक है। इन्हें ट्रिब्यूट पे किया गया था यहाँ पे, तो इसलिए भी आपके लिए थोड़ा सा इम्पोर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो ये डेट आप याद रखिएगा, सरदार वल्लभ भाई पटेल को भी याद रखिएगा, तो ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। अगला जो यहाँ पे छोटा सा आपको लीनियर वे में याद रखना है कि एक हमारे पास अवेलेबल है इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी, ठीक है। ये क्या करता है, किसी भी स्टेट के पास जो रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, ठीक है, ये क्या होता है, रेडियो एक्टिव एलिमेंट। ये रेडियो एक्टिव एलिमेंट जो होते हैं जस्ट लाइक यूरेनियम, थोरियम, ये सारी चीज़ें, इनसे रेडिएशंस निकलते हैं, ठीक है। तो इनको क्या किया जाए, इनको प्रिजर्व किया जाए, इनका जो यूज़ है वो बहुत लिमिटेड होना चाहिए, बहुत कंट्रोल्ड यूज़ होना चाहिए। अदरवाइज क्या होगा, आप ये समझ सकते हैं कि इनसे एटम बम बनाए जा सकते हैं। तो उन सारी एक्टिविटी को कंट्रोल करने के लिए कि कौन सी कंट्री इसका डिस्ट्रक्टिव यूज़ कर रही है या फिर कौन सी कंट्री इसका कंस्ट्रक्टिव यूज़ कर रही है। देखो डिस्ट्रक्टिव यूज़ का मतलब क्या होता है, बॉम्ब्स वगैरह को क्रिएट करना, जबकि कंस्ट्रक्टिव यूज़ का मतलब क्या होता है, आपने उससे न्यूक्लियर एनर्जी डेवलप की, जैसा कि अभी अभी हम लोगों ने देखा था कुडनकुलम प्लांट के बारे में। तो उनको गवर्न करने के लिए एक इंडिपेंडेंट बॉडी है यूनाइटेड नेशंस की, जिसको हम लोग बोलते हैं इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी। ये जो इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी है, इसके नए डायरेक्टर जनरल बनाए गए हैं, तो आपको इनका नाम याद होना चाहिए, राफेल मरियानो ग्रॉसी, ठीक है। तो ये जो राफेल मरियानो ग्रॉसी हैं, ये कहाँ के हैं, अर्जेंटीना के हैं, जिनका आप लोग यहाँ पे नाम याद रखने वाले हैं, ठीक है। तो वो आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाएगा याद रखना, ये आप लोग यहाँ पे क्लियर कर लेंगे, ठीक है। सेकंड थिंग, ये जो पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन है इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, तो आप बोलेंगे वियना ऑस्ट्रिया के अंदर अवेलेबल है, ठीक है। ये दो चीजें आपको यहाँ से याद रखनी है। अगला इंपॉर्टेंट हमारे पास आ जाता है कि जो हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है, ठीक है, आपको पता है इंडिया में जो सिस्टम है वहाँ पे तीन चीज़ों को हमने अलग कर रखा है, ठीक है। एक तो होता है लेजिस्लेटिव, ठीक है, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी। लेजिस्लेटिव क्या करता है, रूल्स एंड रेगुलेशंस को बनाता है, ठीक है, जस्ट लाइक पार्लियामेंट के अंदर रूल्स वगैरह बनते हैं। एग्जीक्यूटिव के अंदर क्या होता है, उन रूल्स एंड रेगुलेशंस को कैसे इम्प्लाई किया जाए, लोगों से कैसे आ, करवाया जाए उन सारे कामों को अप्लाई, तो वो सारा काम किसका होता है, एग्जीक्यूटिव का होता है। लेकिन अगर बीच में किसी भी प्रकार की गड़बड़ है या फिर कॉन्स्टिट्यूशन की व्याख्या करनी है तो ऐसे में हमारे पास जुडिशरी अवेलेबल है। तो जुडिशरी जो कि आप जानते हैं इंडिया के अंदर सेशन कोर्ट है, ठीक है, देन आफ्टर हाई कोर्ट है, देन सुप्रीम कोर्ट है और भी वेरियस डिफरेंट कोर्ट अवेलेबल हैं, ठीक है। इनमें से जो सुप्रीम कोर्ट है वो आपको पता है इंडियन जुडिशियल सिस्टम का सबसे बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है। तो यहाँ के जो हेड होते हैं उनको हम लोग क्या बोलते हैं, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के नाम से जानते हैं। तो अभी रिसेंटली क्या हुआ कि जो अरविंद बोबड़े हैं, ठीक है, जस्टिस शरद अरविंद बोबड़े, इनको इंडिया का forty seventh chief justice of India appoint किया गया है। चीफ जस्टिस वगैरह को अपॉइंट कौन करता है, तो प्रेसिडेंट करता है। तो यहाँ पे इंडिया के प्रेजेंट प्रेसिडेंट कौन है, तो रामनाथ कोविंद जी हैं। इनका नाम भी आप लोगों को वैसे ही याद होगा, कुछ इंपॉर्टेंट तो है नहीं, ठीक है, आप इजीली याद कर चुके होंगे इन सारी चीज़ों को। इनके पहले जो थे, ठीक है, वो कौन थे, तो chief justice of India doctor Ranjan Gogoi थे, या फिर आप गोगोई के नाम से भी याद कर सकते हैं। तो अगर आपसे पूछ ले फोर्टी सिक्स्थ चीफ जस्टिस कौन, तो आप बोलेंगे गोगोई, जबकि फोर्टी सेवेंथ कौन है तो अरविंद बोबड़े हैं, ठीक है। इन नेम्स में कंफ्यूज नहीं होना है क्योंकि वो आपसे ये जो पोस्ट का नंबर है इसे चेंज करके आप लोगों का एग्जाम बिगाड़ सकता है, ठीक है ना, समझ रहे होंगे आप। अगला यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि 550th बर्थ एनिवर्सरी मनाई जा रही है बाबा गुरु नानक देव की, ठीक है। अब बाबा गुरु नानक देव के बारे में आप लोग सब जानते ही हैं कि ये फाउंडर हैं सिख से रिलेटेड, और सिख के अंदर क्या होता है, टोटल टेन सिख गुरु हैं, ठीक है। उनमें से फर्स्ट सिख गुरु थे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं ये बोल सकता हूँ कि सिखिज्म को स्टैब्लिश करने वाले फर्स्ट पर्सन थे, तो इनके बर्थ एनिवर्सरी मनाई जा रही है। और ये जो 2019 था, ठीक है, यहाँ पे 2019 की मैं बात कर रहा हूँ, ये इनका 550th बर्थ एनिवर्सरी है। तो समझ सकते हैं कि अमाउंट के अकॉर्डिंग इनका बर्थ एनिवर्सरी भी इम्पॉर्टेंट हो जाता है। और सिख धर्म के अंदर इनका एक मोनोग्राम या एक रिलीजियस सिंबल होता है, ठीक है। रिलीजियस सिंबल में जैसे आप लोग हिंदुइज्म में देखोगे तो हम लोग स्वास्तिक का निशान करते हैं, ठीक है, और उसी टाइप में हम लोग ओम वगैरह लिखते हैं। और ऐसे ही जो मुस्लिम्स हैं उनके अंदर 786 नंबर लिखा जाता है। तो ऐसे ही सिखिज्म के अंदर क्या होता है, एक ओंकार जो सिंबल है, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये वाला सिंबल, इस सिंबल को यहाँ पे बनाया गया है, ठीक है। कहाँ पे बनाया गया है तो आप लोग बोलेंगे एयर इंडिया ने अपने एक फ्लाइट पे इस सिंबल को बनाया, ठीक है, जो कि इनको हाईएस्ट ट्रिब्यूट पे करने के लिए ऐसा किया गया है एयर इंडिया की तरफ से। तो ये काम किया गया। और बेसिकली आपको ये याद भी रखना है कि किस फ्लाइट पे इसे लगाया गया, तो आप बोलेंगे बोइंग 787 ड्रीम लाइनर जो एयरक्राफ्ट है उस पे इस सिंबल को बनाया गया है। एक तो ये इंपॉर्टेंट हो सकता है। सेकंड थिंग आपसे ये पूछा जा सकता है कि जो बर्थ एनिवर्सरी है इसको किस नाम से जानते हैं, तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, प्रकाश पर्व, ठीक है। इनके बर्थ एनिवर्सरी को, गुरु नानक देव जी के बर्थ एनिवर्सरी को प्रकाश पर्व के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। उसी से रिलेटेड एक और कॉन्सेप्ट आपको देखने को मिलेगा कि ये जो करतारपुर साहिब कॉरिडोर है उससे रिलेटेड बहुत सारी इंफॉर्मेशन या न्यूज़ आप लोगों को देखने को मिली होगी, ठीक है। तो जब हम गुरु नानक देव जी का 550th बर्थडे यहाँ पे सेलिब्रेट कर रहे हैं तो आपको पता होगा कि इन्होंने अपने लाइफ का एक अच्छा खासा टाइम जो है वो डिवोट किया था गुरदासपुर में, ठीक है। ये गुरदासपुर कहाँ पे है, तो गुरदासपुर जो है ये पंजाब के अंदर है। और दूसरा इन्होंने अपना एक टाइम स्पेंड किया था दरबारा साहिब के अंदर, जो कहाँ पे है, करतारपुर में है। अब आपको पता है गुरदासपुर तो इंडिया में है, जबकि करतारपुर जो है वो चला जाता है पाकिस्तान के अंदर जब इंडिया का विभाजन हुआ, ठीक है। तो ऐसे में ये जो पाकिस्तान के अंदर करतारपुर साहिब का जो मंदिर है, गुरुद्वारा है सॉरी, वहाँ और इंडिया के लोग इसके दर्शन कैसे करते थे, तो बाइनोकुलर के मदद से इनका दर्शन किया जाता था। लेकिन गवर्नमेंट ने ये डील आउट किया कि हम लोग इन लोगों को दर्शन करने जाने के लिए कुछ सिस्टम बनाए, तो यहाँ पे एक कॉरिडोर बनाया गया, ठीक है। ये कॉरिडोर के थ्रू यहाँ से ये लोग क्या करेंगे, जाएंगे और सेम डे विजिट करके वापस आ जाएंगे दर्शन करके, ठीक है। इसी कॉरिडोर का नाम रखा गया है करतारपुर साहिब कॉरिडोर, ठीक है। ये करतारपुर साहिब कॉरिडोर इंपॉर्टेंट है, लेकिन अगर क्वेश्चन थोड़ा सा ट्विस्टेड वे में आपसे पूछे कि भैया ये जो रिवर देख रहे हो आप, ये जो ब्लू लाइन है ये क्या होता है, मैप के अंदर रिवर होता है, तो किस रिवर को क्रॉस करते हुए ये कॉरिडोर बनाया गया है, तो आपका जो आंसर हो जाएगा वो रावी रिवर हो जाएगा, ठीक है। इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है रावी रिवर, ठीक है। अगली चीज यहाँ पे हम देखेंगे कि गांधीनगर पहला डिस्ट्रिक्ट बन रहा है गुजरात का जो कि केरोसिन फ्री हो जाएगा, ठीक है। अब बेसिकली आप लोगों को पता है केरोसिन का जब हम यूज करते हैं तो बहुत सारे पॉल्यूटेंट निकल कर आते हैं जिससे एनवायरनमेंट को और पर्सन्स की हेल्थ को नुकसान हो सकता है। तो उनसे बचाने के लिए जो यूनियन मिनिस्टर हैं अमित शाह जी, इन्होंने क्या किया था, 1000 एलपीजी कनेक्शन बांटे थे गुजरात के गांधीनगर डिस्ट्रिक्ट के अंदर, ठीक है। और उसके बाद ये डिक्लेयर किया था कि गांधीनगर पहला डिस्ट्रिक्ट हो जाएगा गुजरात का जो कि केरोसिन फ्री हुआ है, तो ये इंपॉर्टेंट। लेकिन क्या गांधीनगर इंडिया में सबसे पहला है? तो आप बोलेंगे बिल्कुल भी नहीं। क्यों नहीं? क्योंकि चंडीगढ़ जो है, ठीक है, चंडीगढ़ इंडिया का पहला केरोसिन फ्री स्टेट डिक्लेयर किया गया था और गुजरात का पहला स्टेट तो आप लोग बोलेंगे यहाँ पे गांधीनगर, ठीक है। तो दोनों में कंफ्यूज मत होना कि क्वेश्चन क्या पूछा है और आप आंसर क्या टिक कर रहे हो, ठीक है। और दूसरी चीज, ये जो पर्टिकुलर सिलेंडर बांटे गए थे ये उज्ज्वला योजना के थ्रू बांटे गए थे, ठीक है। इसको भी आप लोग साथ में याद रखेंगे, जिसमें क्या करते हैं, एलपीजी कनेक्शंस को डिस्ट्रीब्यूट करने का काम करते हैं ताकि लोग अपना जो कुकिंग फूड का मेथड है उसको इम्प्रूव कर सकें। अगला क्वेश्चन यहाँ पे आपके सामने आ जाएगा, हो सकता है वर्ल्ड लार्जेस्ट स्कूल से पूछ लिया जाए। तो देखो आपको याद रखना है लखनऊ का एक स्कूल है जिसका नाम है मॉन्टसोरी स्कूल, ठीक है, सिटी मॉन्टसोरी स्कूल जिसे हम सीएमएस के नाम से भी जानते हैं। ये वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट स्कूल है in term of strength of student का मतलब यहाँ पे जो नंबर ऑफ स्टूडेंट है उनके अकॉर्डिंग ये वर्ल्ड वाइड सबसे लार्जेस्ट स्कूल है, क्योंकि इसके टोटल 18 ब्रांच में 56,000 स्टूडेंट्स जो हैं वो पढ़ते हैं, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा, तो नाम आपको याद रखना है सिर्फ, बाकी आप लोगों को कुछ भी यहाँ पे याद नहीं रखना है, ठीक है। फिर पूछा जाए आपसे राइजिंग डे ऑफ आईटीबीपी से, ठीक है, तो आईटीबीपी क्या है, तो आप बोलेंगे इंडो तिब्बत बॉर्डर पुलिस है। इंडिया और तिब्बत का जो बॉर्डर है वहां पे जो पुलिस डिप्लॉय होती है उसे हम लोग बोलते हैं आईटीबीपी, ठीक है। इनका फिफ्टी एट्थ रेजिंग डे सेलिब्रेट किया गया ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अक्टूबर को, तो आपको बस इतना ही याद रखना है, ठीक है। ये फॉर्म कब किया गया था, अगर स्टैटिक जीके में क्वेश्चन आ जाए तो देखो जो सिनो इंडिया वॉर हुआ था 1962 में, उसके बाद इसका स्टैब्लिशमेंट किया गया था, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है कि आईटीबीपी कब स्टैब्लिश हुआ, तो 1962 में स्टैब्लिश किया गया था, ठीक है, और ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अक्टूबर के दिन ही स्टैब्लिश किया गया था, इसीलिए ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अक्टूबर को हम लोग जो राइजिंग डे है उससे सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। तो ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर अगर आपसे पूछे क्या था, तो भैया आप बोलोगे क्या कि ये एक राइजिंग डे था। किसका राइजिंग डे था, तो आईटीबीपी का राइजिंग डे था, ठीक है। ये आप लोगों ने याद कर लिया है। अगला जो हमारा टॉपिक है, trans boundary wild life conservation park बनाने के लिए डील आउट किया है, ठीक है। तो यहाँ पे इंडिया ने, नेपाल ने और भूटान ने ये डील किया है। अब ये डील क्या है, सपोज करो ये जो पर्टिकुलर एरिया या लैंड है जहाँ पे नेशनल पार्क हम बना सकते हैं। नेशनल पार्क क्यों बनाते हैं, तो आप लोगों को पता है कि हम लोग देखते हैं कि जितने भी अपने ऑर्गेनिज्म हैं उनको प्रिजर्व करना हुआ या फिर अपने एनवायरनमेंट को प्रिजर्व करना हुआ, तो उससे रिलेटेड हम लोग national park, wild life sanctuary वगैरह कंस्टिट्यूट करते हैं। लेकिन ऐसा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या पार्क जो कि मोर देन वन नेशन में आता हो, ठीक है, ट्रांस बाउंड्री हो, ठीक है, जिसका मतलब कुछ एरिया हमारे यहाँ पे है और कुछ एरिया दूसरे कंट्री के पास है, तो ऐसे में उसको प्रिजर्व करने के लिए कैसे रूल्स एंड रेगुलेशंस बनेंगे, उससे रिलेटेड एक कंजर्वेशन पार्क के लिए इन्होंने डील आउट किया है। और ऐसा पहला जो कंजर्वेशन पार्क है वो हमारे पास ऑलरेडी है, उसका नाम क्या है, मानस पार्क रीजन है, ठीक है, मानस, इसको आप लोगों को याद रखना है। और ये जो मानस पार्क है ये इम्पॉर्टेंट क्यों है, तो उसके बारे में भी मैं आप लोगों को थोड़ा सा बता दूं। यहाँ पे एलिफेंट को प्रिजर्व किया जाता है, जैसा कि इमेज में मैंने बहुत सारे एलिफेंट रखे हैं, तो आपको इमेज से वैसे ही याद हो जाएगा कि एलिफेंट्स की यहाँ पे बात की जा रही है। यहाँ पे प्रोजेक्ट टाइगर भी वर्क करता है, यूनेस्को का ये नेचुरल हेरिटेज भी है, ठीक है। यूनेस्को के बारे में आपको पता ही है, वर्ल्ड वाइड बहुत सारी चीज़ों को ये प्रिजर्व करने का काम करता है, तो यूनेस्को का एक कंजर्वेटिव एरिया भी है यहाँ पे। दूसरी चीज़, ये एक फेमस है बफेलो को भी बचाने के लिए, ठीक है, तो वो भी इम्पॉर्टेंट है। और किस रिवर की ट्रिब्यूटरी है मानस, तो मानस आप बोलेंगे ब्रह्मपुत्र रिवर की ट्रिब्यूटरी है, ठीक है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट हो सकते हैं जो आपको यहाँ पे याद रखने पड़ेंगे, ठीक है। अगला हम देखेंगे ease of doing business ranking. अब देखो क्या होता है, बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन बहुत सारे रैंकिंग को इशू करते हैं। अब रैंकिंग जैसे कि आप लोग अपने स्कूल में या अपने क्लास के अंदर देख पाते हो कि किसके ज़्यादा मार्क्स थे, उस अकॉर्डिंग तो कौन सी कंट्री में हम लोग बिजनेस आसानी से कर सकते हैं, ठीक है, उसको एक्सेस करने के लिए एक पर्टिकुलर जो काम किया करते हैं रिपोर्ट पब्लिश करने का, वो कौन है? तो वर्ल्ड बैंक है, ठीक है। आप लोग याद रखेंगे कि वर्ल्ड बैंक ये रिपोर्ट पब्लिश करता है। रिपोर्ट का नाम क्या है? Ease of doing business ranking, ठीक है, यानी कि कहाँ पे कितना ट्रेड करना आसान है। तो इसको पब्लिश किया गया, ठीक है। कब किया गया डेट आपसे कोई नहीं पूछेगा, कभी नहीं पूछेगा। आपको ये याद रखना है इंडिया का यहाँ पे स्टैंड क्या है, तो आप ये बताएंगे इंडिया की रैंक यहाँ पे क्या है, सिक्सटी थर्ड है, ठीक है। तो ये आप लोग इजीली याद कर लीजिएगा। अगली चीज हम देखेंगे वुशु वर्ल्ड चैंपियनशिप हुआ था और इंडिया के जो प्रवीण कुमार हैं, ठीक है, ये यहाँ पे फर्स्ट इंडियन पर्सन हो जाते हैं जिन्होंने एक गोल्ड मेडल जीता है, ठीक है। तो आप लोगों को इनका नाम भी इम्पॉर्टेंटली याद होना चाहिए, वुशु वर्ल्ड चैंपियनशिप जो कि कहाँ पे हुआ था, तो आप लोग बोलेंगे वुशु के अंदर हुआ था। वुशु कहाँ पे है, तो आप बोलेंगे चाइना के अंदर है। तो चाइना के अंदर जो वुशु वर्ल्ड चैंपियनशिप हुआ उसमें इंडिया के लिए गोल्ड मेडल लेने वाले जो पहले इंसान हैं वो कौन है, तो प्रवीण कुमार हैं, ठीक है। आप समझ रहे हो कितना इंपॉर्टेंट होगा ये इंडिया के लिए, अपने लिए कितनी गर्व की बात है। तो ऐसी चीजें एग्जाम में आपसे पूछी जा सकती है। जबकि ये जो वुशु ऑर्गेनाइजेशन है, ये जो चैंपियनशिप है, ये इसका फिफ्टींथ एडिशन था, ठीक है, पंद्रहवां एडिशन था, उसके अंदर इंडिया ने इसको जीता है, ठीक है। अगला आप देखोगे तो इंडिया में जो हाईएस्ट ब्रिज है, ठीक है, उसका इनॉग्रेशन किया गया। यहाँ पे इमेज के अंदर आप दो लोगों को देख पा रहे हो, नंबर वन एंड नंबर टू। आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप लोगों की इमेजिनरी पावर अच्छी है तो नंबर वन और नंबर टू का नाम आप कमेंट में लिखकर बताइए, ठीक है। ये दोनों कौन है, बहुत प्रोमिनेंट पर्सन है। अब यहाँ पे देखेंगे तो जो इंडिया के रक्षा मंत्री या डिफेंस मिनिस्टर थे राजनाथ सिंह जी, ठीक है, इन्होंने क्या किया, इंडिया का जो हाईएस्ट ब्रिज है उसका इनॉग्रेशन किया और इस इनॉग्रेशन के बाद इन्होंने इस ब्रिज का जो नाम है वो लद्दाख के लायन यानी कि लायन ऑफ लद्दाख के नाम पर रख दिया। अब लायन ऑफ लद्दाख हम किसे कहते हैं, तो सेना के एक पर्सन थे कॉलोनियल चेवांग रिनचेन, ठीक है, तो इनके नाम पे इस ब्रिज का नाम क्या कर दिया, चिवांग रिनचेन सेतु, ठीक है। आप लोगों को बस लास्ट में सेतु लगाना है, तो कॉलोनियल चेवांग रिनचेन सेतु इस ब्रिज का यहाँ पे इन्होंने नाम बदल कर कर दिया, ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा आपके लिए, ठीक है। अब यहाँ पे बात करेंगे कि ये लद्दाख के अंदर है, जैसा कि आपको पता है लद्दाख जस्ट यूटी बना है, वो भी इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। सेकेंड थिंग, यहाँ पे अगर हम लोग बात करें कि ये जो पर्टिकुलर रीजन है, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है स्ट्रैटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से। स्ट्रैटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू का मतलब क्या होता है, जहाँ पे एक से ज़्यादा कंट्रीज की जो बाउंड्री है वो टच हो रही हो, तो वहाँ पे आप लोगों को अगर वॉर लाइक सिचुएशन हो तो सेना वगैरह को कैसे भेजोगे, तो उसके लिए ये अरेंजमेंट किए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये ब्रिज बनाया गया और आपको पता होना चाहिए चाइना बॉर्डर के बिल्कुल पास है, 45 किलोमीटर पे ही है, ठीक है। ये क्या करता है, दो जगहों को कनेक्ट करता है, उनका नाम आप याद रखेंगे। पहला तो है लेह का दरबुक, ठीक है, दरबुक कहाँ पे है, लेह के अंदर है, लेह लद्दाख है, आपको पता ही है।
और दौलत बेग ओल्डी, इन दोनों जगहों को कनेक्ट करने का यहाँ पे ये काम करेगा। तो जिस पर्सन के नाम पे हम लोगों ने इसका नाम रखा चिवांग रिंचन सेतु, ये कौन थे? तो ये लद्दाख के पर्सन हैं। इन्होंने महावीर चक्र वो भी दो दो बार अचीव किया है, ठीक है। सेना में बहुत अच्छा मेडल माना जाता है ये, इसको इन्होंने अचीव किया है, ठीक है। इंडिया चाइना और इंडिया पाकिस्तान को फ्लो करते हुए ये रिवर निकलती है, ठीक है। इस रिवर का नाम क्या है? तो आप लोग बोलेंगे सिंधु रिवर, ठीक है, जिसके ऊपर इसको बनाया गया है। अब सिंधु रिवर जो कि श्योक रिवर के नाम से भी यहाँ पे जानी जाती है, उसके ऊपर इस ब्रिज का इनॉग्रेशन किया। तो आपसे क्या क्या पूछ सकते हैं? हाईएस्ट ब्रिज इंडिया में कौन सा है? तो आप बोल देंगे कॉलोनियल चिवांग रिंचन सेतु। कहाँ पे है? लद्दाख में है, ठीक है। तो ये आपका इजीली काम हो जाएगा। किस रिवर के ऊपर है? तो आप बोल देंगे श्योक रिवर के ऊपर है। किस किस को कनेक्ट करता है? तो देरबुक और दौलत बेग ओल्डी को कनेक्ट करता है। सेकेंड थिंग, ठीक है, क्लास थोड़ी सी लंबी हो रही है, आप लोग इजीली देख सकते हैं इसको, ठीक है, क्योंकि आपके एग्जाम में टेन टू फिफ्टीन डेज ही बचे हैं, ठीक है, तो इजीली अब आप थोड़ा सा मेहनत करें, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे एक सियाचिन ग्लेशियर है, आपको पता है जब ये लोग पहुंचे थे यहाँ पे कॉलोनियल चिवांग रिंचन सेतु के इनॉग्रेशन के लिए, उसी टाइम पे जो डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह हैं, इन्होंने ये अनाउंस किया था कि सियाचिन ग्लेशियर जो कि वर्ल्ड का हाईएस्ट बैटलफील्ड है, ठीक है, विश्व का सबसे ऊंचा बैटलफील्ड है, उसे हम लोग अब क्या करेंगे, टूरिस्ट के लिए ओपन कर देंगे, जिससे टूरिस्ट भी यहाँ पे आकर ये जान पाएंगे कि जो सेना के लोग हैं यहाँ पे कितनी मेहनत के साथ और कितनी मुश्किलों में अपना जीवन बिताते हैं और देश की रक्षा के लिए काम करते हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों को याद रखना है सियाचिन ग्लेशियर के बारे में, ठीक है। ये हिमालय के कौन से रेंज में है, ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, तो आप ध्यान रखेंगे कराकोरम रेंज के अंदर स्टैब्लिश है, ठीक है। और ये वर्ल्ड का हाईएस्ट Military जोन के रूप में भी माना जाता है, ये चीज़ आप याद रखेंगे। हम लोगों ने यहाँ पे Military क्यों डिप्लॉय की, तो आपको पता होना चाहिए कि पाकिस्तान की तरफ से इस एरिया को जो है अपने कब्जे में लेने की कोशिश की गई थी। तो 1984 के अंदर क्या हुआ था, हम लोगों ने ऑपरेशन मेघदूत चलाया था और उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पे सिक्योरिटी रखना स्टार्ट कर दिया था, ठीक है। तो ये भी ऑपरेशन मेघदूत किससे रिलेटेड है, तो सियाचिन ग्लेशियर से रिलेटेड है, एटीन, सॉरी, 1984 से रिलेटेड है, ये भी आप लोग यहाँ पे याद रखेंगे। अगला यहाँ पे आता है कि एनिवर्सरी मना रहे हैं हम आज़ाद हिंद फौज की। जैसा कि आप लोगों को पता है हम लोग फ्रीडम हुए नहीं थे उस टाइम पीरियड में, सबके अपने अपने एफर्ट थे। गांधी जी के नेतृत्व में भी लोग काम कर रहे थे, सुभाष चंद्र बोस भी अपने तरीके से काम कर रहे थे। तो सुभाष चंद्र बोस ने यहाँ पे अज्यूम किया था कि हम लोगों को क्या करना है, लड़ना है और युद्ध करेंगे हम ब्रिटिशर्स के साथ और उसके बाद ही हम आज़ाद होंगे। तो उसके लिए इन्होंने क्या किया था, एक आज़ाद हिंद मूवमेंट चलाया था, ठीक है, और अपनी एक फौज भी बनाई थी।
ठीक है। तो यहाँ पे जो आज़ाद हिंद मूवमेंट है, इस आज़ाद हिंद मूवमेंट में इन्होंने अपनी एक गवर्नमेंट बनाई, एक पूरी की पूरी फौज बनाई और यहाँ पे इन्होंने इंडिया को फ्रीडम डिक्लेयर किया था, ठीक है। और ये कहाँ पे स्टैब्लिश किया था? सिंगापुर में 1943 में। ये आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा, इसको आप लोग याद रखिएगा। सिंगापुर में 1943 के अंदर इसे बनाया गया था और टोटल नाइन कंट्रीज ने इंडिया का यहाँ पे सपोर्ट किया था, ठीक है। रिसेंटली एक एग्जाम हुआ है, उसमें इन कंट्रीज के नाम भी पूछे गए थे, तो नाम आप लोग याद रखिएगा। एक तो जापानीज थे, इटालियन थे और नाजी जो कि जर्मनी के हैं, एंड अदर जो एलीज के अंदर सिक्स हैं, उन लोगों ने इंडिया का यहाँ पे सपोर्ट किया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे हम देखेंगे सुल्तान ऑफ जौहर कप के बारे में। तो ग्रेट ब्रिटेन ने इंडिया को यहाँ पे हरा दिया और जो Sultan of Johor cup hockey tournament है ये जीत लिया, ठीक है। ये कहाँ पे हुआ था? मलेशिया के अंदर हुआ था, ये याद रखेंगे। तो ब्रिटेन यहाँ पे फर्स्ट आता है, जबकि इंडिया यहाँ पे क्या हो जाएगा? सेकंड हो जाएगा। ये आप लोगों को यहाँ पे याद रखना है, ठीक है। और इंडिया को यहाँ पे अगर सेकंड प्राइज आए थे तो आप लोगों को पता ही है सिल्वर मेडल हमें मिला है। अगले क्वेश्चन में देखेंगे Military वर्ल्ड गेम्स 2019 ऑर्गेनाइज किए गए, ठीक है। इनको हम लोग ओलंपिक गेम्स फॉर Military के नाम से भी जानते हैं। कहाँ पे हुआ था? हुबेई प्रोविंस, वुहान जो कि चाइना के अंदर है, वहाँ पे हुआ था। और आप लोगों को पता है वुहान जो चाइना की सिटी है, कोरोना वायरस के कारण भी लैमलाइट में रहा था, जिसके ऊपर आगे के वीडियोस में मैं आपको डिस्कस करूंगा। तो इस चीज़ को इम्पोर्टेंटली आप लोग यहाँ पे याद रख लेंगे। उसके बाद बात आता है कि first ever all women space walk के बारे में। आप लोगों को पता है कि जितने भी एस्ट्रोनॉट होते हैं वो स्पेस में जाते हैं, ठीक है, और स्पेस के अंदर ये लोग एक पर्टिकुलर जगह पे रहते हैं, ठीक है, उसे हम कहते हैं आईएसएस यानी कि इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन, ठीक है। आप नेट पे सर्च करके इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को देख सकते हैं, वीडियोस वगैरह भी आपको मिल जाएंगे। वहाँ पे नासा के दो जो वुमेन एस्ट्रोनॉट हैं जिनका नाम आपको याद रखना है, जेसिका मीर और क्रिस्टीना कॉच, ये दोनों वुमेन ऐसी थी जिन्होंने क्या किया था, यहाँ पे स्पेस वॉक किया था। स्पेस वॉक का मतलब आप समझते ही हैं कि अपना जो स्पेस शटल है उससे बाहर निकल कर उसकी रिपेयर एंड मेंटेनेंस का काम किया गया था। दैट मीन्स अपने स्पेस सूट में ये लोग बाहर अवेलेबल थे। तो ये जो पर्टिकुलर काम किया गया है ये वर्ल्ड रिकॉर्ड था, इसलिए आपको याद रखना है। लेकिन ये दो जने थे और वुमेन्स थे, इसलिए ये एक ग्रुप इवेंट माना जा रहा है, जबकि फर्स्ट वुमेन स्पेस वॉक जो है स्वेटलाना सावित्स्काया ने किया हुआ है 1984 में, लेकिन वो सिंगल पर्सन थी। अभी आपसे पूछा जाएगा रिसेंट सिनेरियो में तो आपका आंसर क्या होगा, जेसिका मीर और क्रिस्टीना कॉच। सेकंड थिंग, अगर पर्सन की बात की जाए जो सबसे पहले स्पेस वॉक किए थे तो सोवियत यूनियन के थे और उनका नाम क्या था, एलेक्सी लेनोवो, ठीक है। तो इनका नाम आप लोगों को यहाँ पे याद रखना है।
अगला जो sixty fifth Indian grand master chess championship हुआ था, इसे जीता किसने था? तो रौनक सधवानी ने इसे जीता था, ठीक है। सिक्सटी फिफ्थ एडिशन है और आपको जानकर खुशी होगी कि ये आप ही के एज के हैं, जस्ट थर्टीन ईयर्स ओल्ड, ठीक है। तो ये आप लोग याद रख लेंगे। कहाँ पे फाउंड किया गया था ये? तो पेरिस में फाउंड किया गया था। क्या? एफ I D E, जो इस टाइप के चेस टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज करवाता है, ठीक है। गर्ल्स इन Sainik स्कूल एक न्यूज़ आई थी जहाँ पे आप लोगों को ये पता चला था कि जो गर्ल्स हैं उनको भी Sainik स्कूल में अब एंट्री दी जा रही है, ठीक है। ये Sainik स्कूल में किया गया है, Military स्कूल में या Military कॉलेजेस में नहीं किया जा रहा है, ठीक है। तो राजनाथ सिंह ने ऐसा फर्स्ट टाइम अनाउंस किया कि Sainik स्कूल में गर्ल्स को एलिजिबिलिटी दी जाए, ठीक है। और यहाँ पे एक पायलट प्रोजेक्ट के थ्रू, पायलट प्रोजेक्ट का मतलब होता है स्टार्टिंग में हम लोगों ने इनिशिएट किया है, देन आफ्टर उसके रिजल्ट के अकॉर्डिंग आगे हम लोग क्या करेंगे, काम करेंगे, ठीक है। तो ये सबसे पहले कहाँ पे किया गया था? तो आप बोलेंगे Sainik स्कूल चिंगचिप, कहाँ पे है? मिजोरम में है। वहाँ पे सबसे पहले गर्ल्स को यहाँ पे एडमिशन दिया गया था, ठीक है। इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। अगला न्यूज़ यहाँ पे आप लोग देखेंगे, जो नए डीजी हैं एनएसजी के, वो डिक्लेयर किए गए हैं। तो डीजी का मतलब डायरेक्टर जनरल होता है, आप लोगों को पता ही है। यहाँ पे एक कमेटी ने अनाउंस किया, इस कमेटी के हेड नरेंद्र मोदी थे, आपको पता है इंडियन प्राइम मिनिस्टर। इन्होंने एक हाई लेवल कमेटी के अंदर इंडियन पुलिस सर्विसेज के ऑफिसर अनूप कुमार सिंह, नाम याद रखना है, अनूप कुमार सिंह को यहाँ पे डायरेक्टर जनरल डिक्लेयर किया एनएसजी का। एनएसजी आपको पता है नेशनल सिक्योरिटी गार्ड है, जो कि कुछ स्पेसिफिक पर्सन्स को, जो कि हाईलाइटेड और हाई प्रेस्टीजियस पर्सन्स होते हैं किसी कंट्री के डिप्लोमेटिक, उनको सुरक्षा देने का काम करेगा। इन लोगों को हम लोग ब्लैक कैट के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, ब्लैक कैट कमांडो, ठीक है। ये कब स्टैब्लिश किया गया? तो आप लोग देखेंगे कि ऑपरेशन ब्लू स्टार जो है, ठीक है, पंजाब के अंदर हुआ था और उसके बाद एसिनेशन हुआ था, इंदिरा गांधी की यहाँ पे डेथ हुई थी, अक्षरधाम टेम्पल पे अटैक हुआ था। उसके बाद ये बनाया गया था कि भैया जो प्रोमिनेंट पर्सन्स हैं उन लोगों की सिक्योरिटी के लिए एक अलग से कुछ होना चाहिए, तो एनएसजी को फॉर्म किया गया, ठीक है। तो एनएसजी के नए डायरेक्टर जनरल कौन? अनूप कुमार सिंह हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन, बुद्धिस्ट सर्किट पे ट्रेन चलाने की बात की जा रही है, ठीक है। इंडियन रेलवे ने ये अनाउंस किया है कि हम पहला बुद्धिस्ट सर्किट ट्रेन चलाएंगे, ठीक है। और ये जो बुद्धिस्ट सर्किट ट्रेन होगा ये इंडिया और नेपाल के अंदर जो गौतम बुद्ध से रिलेटेड साइट हैं वहाँ पे आपको विजिट करवाएगा, ठीक है। तो ये जो साइट है वो कौन-कौन से हैं? लुम्बिनी है, क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि यहाँ पे गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था। सेकंड बोध गया है, क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि यहीं पे उन्हें इनलाइटमेंट या फिर इनलाइटनमेंट या फिर ये कह सकते हैं कि जो ज्ञान है उसकी प्राप्ति हुई थी। थर्ड थिंग, यहाँ पे सारनाथ, जहाँ पे इन्होंने अपना पहला उपदेश दिया था, फर्स्ट सेरेमन किया था।
और कुशीनगर जहाँ पे इनका महापरिनिर्वाण हुआ था, यानी कि इनका डेथ हुआ था। तो इन चारों प्लेसेस को विजिट करवाने का काम करवाया जाएगा। तो ये जो बुद्धिस्ट सर्किट है, यहाँ पे आपसे पूछ सकता है कि कौन-कौन सी जगहों को इंक्लूड किया गया है, ठीक है। तो इन चारों जगहों के नाम को आप लोग याद करेंगे, ये करंट में भी इंपॉर्टेंट है और स्टैटिक जीके में भी इंपॉर्टेंट है। तो स्टूडेंट ये था हमारा आज का सेशन। आई होप आप लोगों को इजीली समझ में आया होगा, ठीक है। कल का सेशन भी सेम टाइम पे होगा, ठीक है, 10:15 पे ये क्लासेस रेगुलरली आपके लिए अपडेट की जाएंगी। और अगर आप लोगों को नोटिफिकेशन नहीं मिलता है तो व्हाट्सएप के थ्रू नोटिफिकेशन चाहते हैं तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, इस नंबर पे आप लोग मुझे सिर्फ और सिर्फ व्हाट्सएप करेंगे, ठीक है। और जो भी क्वेरीज या डाउट हो आप लोग यहाँ पे ड्रॉप आउट कर सकते हैं, ठीक है। प्लीज़ कॉल करके परेशान मत कीजिएगा, क्योंकि मैं रिकॉर्डिंग्स वगैरह पे होता हूँ तो कई बार कॉल्स नहीं ले सकता हूँ। तो अगर आप व्हाट्सएप पे मैसेज करेंगे तो आपको ईजिली यहाँ पे रिप्लाई मिल जाएगा, ठीक है ना। तो आई होप कि आप लोगों को सारी चीज़ें समझ में आई हो। आप लोग यहाँ पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, जिससे आप लोगों को और भी नोटिफिकेशन और अदर जितने भी इंफॉर्मेशन मैं आप लोगों के लिए देता हूँ वो भी मिल जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे कल अगले सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद।